देखिए बाज़ार में बॉटम कैसे बनता है, बहुत इंटरेस्टिंग है। बाज़ार में बॉटम बन जब बनता है ना, बाज़ार गिरते गिरते देखिए बाज़ार बावन हज़ार पाँच सौ बारह पे है और बॉटम इसलिए ऐसे बनता है। देखिए ये यहाँ पर था बावन हज़ार पे और शिफ्ट ये हो गया यहाँ पर, ठीक है, शिफ्ट हो गया है और ये 99% वीक टुवर्ड्स बॉटम है, ये बॉटम नहीं माना जाएगा और ये परसेंटेज बढ़ेगा और इस रेजिस्टेंस से रेजिस्टेंस से एक कोई भी इंस्ट्रूमेंट वीक टुवर्ड्स टॉप हो जाएगा, मतलब हिलेगा यहाँ से। तो ये एक संकेत है कि बाज़ार में बॉटम बनने का। देखिए अब ऐसे ही होने वाला है और इसी तरह से बाज़ार में बॉटम बनते हैं, ठीक है। आ, ये अपने आप में अभी फ्लक्चुएट कर रहा है ऊपर और नीचे। आ, ये किसी एक जगह सेटल होने वाला है, अभी किसी एक जगह सेटल होने वाला है। हालांकि यहाँ से पीला कलर पूरा गायब हो गया है और कम्प्लीटली बावन हज़ार पाँच सौ पे रजिस्ट सप, सपोर्ट साइड का जो वॉल्यूम है अपने आप में जाके वहाँ पर स्ट्रॉन्ग कर गया है, ठीक है। बाज़ार गिरते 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 तकरीबन तकरीबन 500 पॉइंट बाज़ार गिरते। हाँ ये देखिए, ये जो आप वॉल्यूम देख रहे हैं रेजिस्टेंस साइड का जो ओपन इंटरेस्ट देख रहे हैं, चेंज इन ओपन इंटरेस्ट, ये चला गया है तिरपन हज़ार पाँच सौ पे। इसका मतलब ये नहीं कि बाज़ार यहाँ से यहाँ तक आएगा, इसका मतलब ये है कि बाज़ार ने तकरीबन पाँच सौ, साढ़े चार सौ और पाँच सौ के बीच में एक बॉटम बनाया था। अब वो फाइनल बॉटम बन गया है। अब वहाँ बाज़ार उससे नीचे नहीं जाएगा, क्योंकि अब नया सिनेरियो होगा कि ये तिरपन हज़ार पे सेवेंटी थ्री परसेंट स्ट्रॉन्ग है, आ, वो वीक टुवर्ड्स टॉप है। ये क्या वॉल्यूम सपोर्ट साइड का। अब ये क्या है, किसी स्ट्राइक प्राइस पे बढ़ेगा या फिर बावन हज़ार आठ सौ पे ये बढ़ रहा है तो यहाँ पर आके ये पीला रंग शिफ्ट हो जाए और ये जो है पूरा के पूरा यहाँ पर ये जो ओपन इंटरेस्ट है रेजिस्टेंस साइड का ये शिफ्ट हो जाए और उसके बाद वीक टुवर्ड्स टॉप हो जाए किसी भी एक नई स्ट्राइक प्राइस के ऊपर। यहाँ पर एक्शन थोड़ा सा दिख रहा है तो ये कहीं ऐसा ही होने वाला है। तो ये एक बॉटम लग रहा है। तो बॉटम बनने के टाइम पे ऐसे सिनेरियो होते हैं, ठीक है। मतलब कोई चीज़ वीक टुवर्ड्स बॉटम हो रही है तो कोई चीज़ बिल्कुल ख़त्म होके शिफ्ट हो जाती है यहाँ पर, और उसके बाद उसी टाइम पे, उसी टाइम पे अगर आप परसेंटेज पे ध्यान देते रहेंगे तो दूसरी चीज़ जैसे कि ये शिफ्ट होके वीक टुवर्ड्स टॉप हो गई है, ओके, एक ये है, फिर ये, ये चीज़ का ख़त्म हो गया है यहाँ पर आके होना, ख़त्म होना ये है, और उसके बाद रेजिस्टेंस साइड में कोई भी एक चीज़ कमज़ोर होना वीक टुवर्ड्स टॉप की तरफ, ये संकेत देता है कि अब बाज़ार में बॉटम बनने वाला है और बॉटम बन गया है। तकरीबन बाज़ार में 450 के आसपास, 435 के आसपास में बॉटम बनता है और वो वहाँ पर बन चुका था। अब सिनेरियो, सिनेरियो बदल गया है। ये चेंज इन ओपन इंटरेस्ट ने हमको संकेत दे दिया है कि बाज़ार ऊपर जाएगा बॉटम के बाद में, ठीक है। फिर भी यहाँ पर ख़रीदारी का मौ, मौ, मौसम नहीं है, मेरे लिए नहीं है, लेकिन ये है कि बॉटम कैसे बनता है ये हम देखेंगे। बाज़ार में लास्ट लास्ट का टाइम है, यहाँ पर लास्ट लास्ट के टाइम पे बॉटम पे भरोसा नहीं किया जा सकता। तीन बज गए बाज़ार पे, क्योंकि बॉटम बनेगा और बाज़ार में धड़ाम से ये वीक टुवर्ड्स बॉटम हो जाएगा।
और फिर बाज़ार और 200 पॉइंट गिरेगा, क्योंकि लास्ट लास्ट का टाइम है। यहाँ पर कब ओ आई आ जाए, कहाँ से और कब वॉल्यूम कहाँ से कहाँ शिफ्ट हो जाए पता नहीं चलता। यही चीज़ अगर 10 बजे के आसपास होती तो हाँ डेफिनेटली यहाँ पर ख़रीदारी का समय होता कॉल साइड में। तो बॉटम कैसे बनता है ये वीडियो में हमने आ, देखने की कोशिश की है। हालांकि देखिए बाज़ार वापस से बावन हज़ार चार सौ छब्बीस आ गया है ना। यही चीज़ होती है, यही चीज़ होती है बाज़ार में, यही चीज़ होती है लास्ट लास्ट में यही चीज़ होती है। हाँ ये चीज़ अगर सुबह होती तो बात अलग होती, लेकिन अब देखिए ये तिरपन हज़ार नौ सौ पे नई स्ट्राइक प्राइस पे विक्टोर स्टॉप हो गया है, ठीक है। हालांकि है ये बॉटम बनने के संकेत ही, बाज़ार तो बावन हज़ार तीन सौ बहत्तर चला गया और नीचे चला गया, और नीचे जाने के बाद में एक नई स्ट्राइक प्राइस पर सपोर्ट साइड का जो वॉल्यूम है वो बावन हज़ार नौ सौ पे विक्टोर स्टॉप हो गया है, जो सुबह हुआ था। यहाँ से ये संकेत फिर से मिला है, फिर से मिला है कि ये बॉटम एरिया है और यहाँ से बाज़ार अब सपोर्ट लेने की कोशिश ज़रूर करेगा, लेकिन ट्रेड हम फिर भी नहीं ले सकते क्योंकि तीन बज के छः मिनट हो चुके हैं और यहाँ पर ये हर चीज़ का मूवमेंट जो है वो धोखाधड़ी हो सकता है। बाज़ार कहीं से भी कहीं पर भी जा सकता है, हमारे विपरीत जा सकता है। हम ये सोच के कॉल खरीदेंगे तो बाज़ार में और गिरावट बढ़ सकती है, हम ये सोच के पुट खरीदेंगे कि बाज़ार में और गिरावट बढ़ सकती है तो बाज़ार वापस रिवर्स भी आ सकता है। तो ये नो ट्रेडिंग जोन है। बस ये है कि अगर ऐसा ही सीन अगर 10 बजे के आसपास में होता, साढ़े दस बजे के आसपास में होता, ग्यारह, साढ़े ग्यारह, बारह, साढ़े बारह, एक, दो, ढाई बजे तक, ढाई बजे तक भी अगर ये सीन आपको दिखते हैं तो इसका मतलब यह है कि हल्का सा जैसे जैसे समय कम रहेगा बाज़ार में हल्का सा बाउंस आने का चांसेस रहता है। अगर समय ज़्यादा है तो फिर पूरा के पूरा भी बाउंस आने के चांसेस बाज़ार में रहते हैं। इस तरह से अगर समय ज़्यादा है तो बड़ा बाउंस आने के चांसेस है, समय कम है तो छोटा बाउंस आने के चांसेस रहते हैं। लगता है आपको वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हमने आपके साथ शेयर की है, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी ट्रेडिंग।